नमस्कार प्रभास अख्यूर्यूंस नाटर को आप सभी का स्वागत है लोगसवा विपक्ष के नेता राहूल गांधी ने आज हर्याणा में अपनी पार्टी के प्रत्याशियों के प्रचार का काम शुरू कर दिया आट से दस दिन बचे हैं प्रचार के तब वो चुनाव प्रचार में उतरे हैं पहले भी सवाल उठ रहा था कि राहूल गांधी को क्यों नहीं चुनाव प्रचार में लाये जा रहा है लोग कह रहे थे कि कॉंग्रेस उनको लाने से इसलिए बच रही है क्योंकि वो नहीं चा से कॉंग्रेस के नेता वहां विभाजित थे उनको एक्चुट करने के लिए किसी हाई कमान के किसी नेता का बहुत जरूई था तो इसलिए राहुल कांदी यहाहां पर जो एक्ता का संदेश देने का प्रयास तो यही शार्षी वहां पर उन्हों आपने एक वीडियो का हवला दिया अपनी आमेरिका यातरा का हवला दिया और बतायए कि किस तरीके से वह युवा है वो डंकी रूट लेकर अमेरिका जाते हैं। वहाँ पर वो किस तरह से नार्किये जीवन जी रहे हैं, यहाँ पर उनके जो परिजन हैं, वो किस तरीके से उनका, उन से मिल नहीं पा रहे हैं, ऐसा उन्होंने अपने वीडियो का हवाला देते वे तमाम बाते कहीं हैं। उन्होंने हर्याना की बीजेपी सरकार पर रिष्टाचार के आरोप लगाए हैं तमाम वादे भी की हैं हर्याना की जनता से तो आईये देखते हैं कि राहुल गांदी ने अपने सम्मुधन में हर्याना की जनता के लिए क्या बड़ी वाते कही हैं कैसे हैं आप मूड कैसा है नई सुना ही नहीं दिया मुझे मूड कैसा है यह देखिए आज कल ग्लोबलाइज दुनिया है सारे के सारे देश हवाई जहाज से टेक्नॉलिजी से जुड़े हुए है कुछ दिन पहले मैं अमरीका गया अमरीका में मेरा प्रोग्राम टेक्सस में था और किसी ने मुझे कहा कि टेक्सस में हर्याना के युवाओं से मुझे मिलना चाहिए पता नहीं आपने वीडियो देखा नहीं देखा देखा मैं आज आपसे उस वीडियो के बारे में बोलना चाहता हूँ क्योंकि अगर आज आप हर्याना को समझना चाहते हूँ तो जो भी समझना है उस वीडियो के अंदर है सबसे पहले जब मुझे बताया गया कि हर्याना से हजारों लोग पंद्रा भीस हजार लोग अमरीका गए है मैं हर्यान हुआ हर्याना से इतने लोग अमरीका क्यों जा रहे हैं ये मेरे दिमाग में सवाल उठा और फिर मैं डैलस में आपके भाईयों से एक छोटे से घर में जाके मिला मैं आपको बताना चाहता हूँ आपके भाई डैलस में एक कमरे में 15-20 लोग सोते हैं मैंने उनसे पूछा आप अमरीका कैसे आए देशों की लिस्ट ने दी पहले हम यहां गए टर्की गए कजाकिस्तान गए कजाकिस्तान से साउथ अमेरिका गए साउथ अमेरिका से एक के बाद एक एक के बाद एक एक के बाद एक एक बाद एक हम दूसरे देशों से निकले और फिर हम पैनमा के जंगलों से निकल कर अमरीका में जाए अमरीका में हमें रोका गिया पकड़ा गिया और अब हम अमरीका में है रास्ते की कहानी बताई राहूल जी रास्ते पे माफिया के लोगों ने एक बार नहीं अनेएक बार हम सब को लूटा हम समुद्र में से निकले जंगलों में से निकले पहाडों में से निकले हमारे भाईयों को मरते हुए हमने देखा है जंगल में मरते हुए देखा है गिर कर मरते हुए देखा है अपनी आँकों से देखा है फिर मैंने सवाल पूछा मैंने कहा कि भाईया ये जो आपने सफर किया है आप अमीर लोग तो नहीं हो इस सफर के लिए प्लेन टिकेट के लिए नाउ के लिए गाड़ी के लिए आपने कितना पैसा दिया अमरीका में घुचने के लिए आपने किसना पैसा दिया राहुल जी कम से कम 35 लाक रुपे अमरीका में जाने के लगते हैं फिर मैंने सवाल पूछा भाई एक बात बताओ आप 35 लाक रुपे बियाज लिए हो या आपने अपना खेत बेचा आधों ने कहा कि भहिया हमने अपना खेत बेचा दूसरों ने कहा हम भी आज लिए मैंने कहा किस रेट पर भी आज लिए हो कहते हैं 2% प्रति महीना फिर मैंने पूछा भहिया एक बात समझाओ आपने 30 लाग 35,50,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000 अगर हमने पचास लाख रुपए, ये पचास लाख रुपए हरियाना में बिजनस चालू करने के लिए लगा दिये होते तो हमारा बिजनस फेल हो जाता, किसी ने मुझे ये भी कहा, कि राहूल जी मैंने ट्राइ किया, फेल हो गया बेरोजगारी है, महिंगाई है और जब उन्होंने मुझे बोला, मुझे दुख हुआ, उन्होंने बोला, राहूल जी, हरियाना में हमारे जैसे लोगों के लिए अब कुछ नहीं बचा है अगर एक युवा गरीब है, अरब पती का बेटा नहीं है, तो ना उसे बैंक लोन मिल सकता है, ना वो बिजनस चालू कर सकता है, ना वो पबलिक सेक्टर में जौब पा सकता है, ना वो आरमी में जा सकता है एक के बाद एक, एक के बाद एक, एक के बाद एक, एक के बाद एक सारे दर्वाजे आपके बंद कर दिये गए हैं मैं जब उस घर से निकला, मैं सोच रहा था कि अगर इनकी ये अहालत है तो इनके बच्चों की क्या हालत ये तो यहाँ है कोई ट्रक चला रहा है कोई जॉब कर रहा है पैसा कमारे मेरे माइंड में आये कि इनके बच्चे क्या कर रहे हैं इनकी फैमिली क्या कर रही है कमने में मैंने बात उठाई थी मैंने का कि आप family से मिलते हो नहीं राहूल जी हम 10 साल के लिए अपने बच्चों से नहीं मिल पाएंगे अपने परिवार से नहीं मिल पाएंगे हमारे माता पिता मर जाएंगे मगर हम वापिस नहीं जा पाएंगे और फिर एक व्यक्ति ने मुझे कहा राहूल जी एक काम कीजिए जब आप वापिस हिंदुस्तान जाएंगे तो आप पाँच मिनट के लिए हमारे परिवारों से मिल लीजिए और उनको कह दीजिए कि हम ठीक हैं हम सिलामत है मैंने उनसे कहा कि बही बताओ आपके पास तो मुबाइल फोन तो होगा वीडियो कॉल करते होगे तो उनको तो मालूम होगा मुझे कहते हैं नहीं राहूल जी वो मानते नहीं है हम वीडियो फोन पर कॉल करते है और हमारे बच्चे मानते नहीं है कि हम ठीक है अजीब सी बात है फिर मैं करनाल गया सुबह चार बजे कि मैं चाहता था ये मीडिय वाले ना पकड़ ले मुझे तंग करते हैं मैंने इनको मित्रों कहा मतगर ये हैं अदानी के मित्र अंबानी के मित्र मैं गया चार बजी सुबह वहां बैठ गए बाची शुरू एक मेंबर परिवार का यूएस में वीडियो कॉल चल रहा है छे साथ लोग उस साई डैलेस में बैठे है 20-25 लोग परिवार यहां बैठे है मैं सोच रहा हूँ ये हो क्या रहा है और फिर छोटा था बच्चा दोड़ता हुआ दोड़ता हुआ वो कंप्यूटर के पाँ जाता है कंप्यूटर को ऐसे पगड़ता है और इतनी जोरों से चीखता है कि मैंने मतलब शायद अपनी लाइफ में ये चीख नहीं सी सुनी कापता हुआ चीखता है पापा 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 वापिस आओ और पिता कुछ नहीं के पाता है देव को देव के आंकों में आंसू चिला रहा है और पिता हजारों किलोमेटर दूर मुस्कुराने की कोशिश कर रहा है नहीं मैं ठीक हूँ किसी ने कहा बच्चा एमोशनल हो गया मैंने माइंड में सोचा कि एमोशनल हो गया इसके हर रोज सीने में छुरे लग रहे है एमोशनल शर्ट का क्या मतलब है वो अपने पिता को दस साल के लिए नहीं देखेगा छूनी पाएगा गले नहीं लग पाएगा क्यूं? क्यूंकि हरयाना की सरकार ने हरयाना को नश्ट कर दिया है खत्म कर दिया है वो देख की चीखे नहीं थी वो हरयाना के हर युबा के चीखे है और जब वो बोल रहा था मैं सोच रहा था कि ये एलेक्शन सब कुछ ठीक है मगर हरियाना में जो लाखों बच्चे इस प्रकार से रो रहे हैं चीक रहे हैं कॉंग्रेस पार्टी का काम उनके आसूं को पोचने का है उनके चीकों को बंद करने का है अब देव रो क्यों रहा है ये मैं आज आपको समझाना चाहता हूँ नरेंद्र मोधी जी ने हरियाना की सरकार ने systematically इस देश का जो रोजगार का सिस्टम है उसको खतम किया है वो जो युवा अमरीका गए है छोटे से घर में बीस पच्चे से एक कमरे में रह रहे है एक वहाँ पर था जिसको एक्सिडंट हो गया चल नहीं पा रहा है उसकी मा मुझे कहती है राहूल जी मैं तो बेटे से मिलना चाहती हूँ मैं कहना नहीं चाहता था कैसे मिलोगी वो दस साल के लिए वापिस नहीं आ सकता तो बच्चे चला रहे हैं माता ही चला रही हैं पुरा परिवार चला रहा है क्यों? क्योंकि हरियाना में रोजगार नहीं नरेंद्र मोधी क्या करते हैं? काले कानून लाते हैं जो है आपके पास जो आप पुरे देश को देते हो वो भी छीनने की कोशिश करने हैं कल मैं जम्मू कश्मीर गया वहाँ पे कंप्लेंट आ रही है भाईया हमारा सेव का पूरा बिजनस ठप हो गया आदानी जी को दे दिया है हिमाचल में सेव का बिजनस अदानी हो जाता है यहाँ पे आपको सही दाम नहीं मिलता है स्टॉरिज कंटेनर उनके सारे की सारी प्लैनिंग 10-15 लोगों के लिए होती है हर्याना के किसानों का कर्जा माफ नहीं होगा आपको सही MSP नहीं मिलेगी मगर 25 अरब पतियों का 16 लाग करोड रुपया कर्जा माफ होगा और आप देखते रहोगे कि भाई यह हो क्या रहा है यह प्रदेश जो पूरे देश को भोजन देता है यहां हो क्या रहा है हर्याने में ड्रग प्रॉब्लम है उन्होंने मुझे बता है कि राहूल जी हर्याने में ड्रग प्रॉब्लम बढ़ती जा रही है गुजरात में अदानी के पॉर्ट में हजारों किलो ड्रग्स पाया जाता है आपने देखा तीन हजार किलो हेरुइन उनके पॉर्ट में पाया जाता है किसी को सजा हुई मीडिया में लिखा एक शब नहीं एरपोर्ट उनको चले जाते है पोर्ट सुनको चले जाते है मोबाइल फोन चलाओ जेब से पैसा उनको जाता है सडकों पे चलो जेब से पैसा उनको जाता है हवाई जहाद में जाओ खरीदो सारा का सारा उनके हाथ में आपके लिए क्या गलत GST नोट बंदी क्यूं? क्यूंकि छोटे वियापारियों को small medium size businesses की हतिया करनी है खतम करना है क्यूं? क्यूंकि ये 10-15 लोग चाइना का माल हिंदुस्तान में बेचना चाते है बनाना नहीं चाते है जो आप काम करते हैं जो छोटे बिजनस वाले करते हैं हाथ से बनाते हैं वो नहीं करना चाते है जो हिंदुस्तान में बनाता है उसको खतम करना चाते है और चाइना का माल हिंदुस्तान में वेचना चाते है लिस्ट निकालिए कंपनियों की चाइनीज कंपनियों के लिस्ट निकालिए और देखिए उनका हिंदुस्तान में पार्टनर कौन है चाइना की युवा को फाइदा मिल रहा है चाइना की सरकार को फाइदा मिल रहा है अरब पतियों को यहां फाइदा मिल रहा है नरेंद्र मोधीची की मार्केटिंग हो रही है और देव चिला रहा है चीख रहा है मेरे पापा को वापिस लाओ मुझे अपने पापा चाहिए मैं सोच रहा था जब मैं घर जाओंगा मैं देव के लिए थोड़े खिलोने भेजूंगा फिर मैंने सुचा क्या मतलब खिलोने से क्या होगा फुटबॉल से क्या होगा क्रिकेट बैक से क्या होगा वो तो अपना पापा चाहता है तो यह अरियाना की हालत है और यह हम बदलना चाहते हैं यहाँ पे स्टेज पे पुनिया जी बैठे हैं तहाँ है यह यह और इनके जैसे लोग गोल्ड मेदल पाते हैं मैं इनके जिम में गया यह 24 घंटा लगे रहते हैं 24 घंटा क्यों गोल्ड मेदल चाहिए क्यों हर्याना का नाम रोशन करना है हिंदुस्तान का नाम रोशन करना है पूरी दुनिया में हम चाहते हैं कि हर्याना का नाम जाए हिंदुस्तान का नाम जाए गोल्ड मेदल हम अपने लिए ने लेते हैं गोल्ड मेडल हम हिंदुस्तान के लिए लेते हैं इन्होंने कहा मुझे इसने कहा वो भी चार बजे सुबह इनका क्या किया सारे से सारे आथलीट्स को खतम कर दिया इनके दहनों का सेक्ष्वल हरास्मेंट हो रहा है और जो कर रहा है उसकी रक्षा चल रही है 24 गंटे टीवी पे देखू वो रो रही है कोई फरक नहीं परता BJP का आदमी है चिलाओ जितना चिलाना है देव के साथ चिलाओ 24 गंटा चिलाओ, हमें कोई फरक नहीं परता मर जाओ ऐसा हर्याना हमें नहीं चाहिए हमें हर्याना ऐसा चाहिए जहां बच्चे ना रोएं जहां पिता अपने बच्चे के गले लग सके जहां मा ना रोएं ऐसा हर्याना हमें चाहिए और ऐसा हर्याना कॉंग्रेस पार्टिय आपको देने जा रही है अब आप मुझसे पूछोगे आप मुझसे पूछोगे धीक है आपने कह दिया बताओ कैसे मैं आपको शुरुवात की बात करना हूँ पहला कदम महिला शक्ति 2000 रुपए हर महीने महिलाओं को और 500 रुपए का गया सिलिंडर दूसरा कदम जो दो लाख वेकंसीज सरकार में आज खाली पड़ी है युवाओं के लिए हम वो भर के आपको दे देंगे किसान को MSP गैरंटी करके हरियाना की सरकार देगी और जो आपका भीमा का पैसा है वो आपको एकदम मिलेगा जैसे ही नुकसान होगा उसके एकदम बाद आपको भीमा का पैसा मिलेगा गरीबों के लिए घर सो गर्ज के प्लॉट और साड़ी तीन लाक रुपए दो घर दो बेडरूम के घर के लिए और तीन सो यूनिट फ्री में बिजली मगर ये लड़ाई ये लड़ाई सिर्फ हरियाना की नहीं है मैं आपको बताओ ये लड़ाई हिंदुस्तान की लड़ाई है और ये लड़ाई कॉंस्टिटूशन को बचाने की लड़ाई है मैंने इसके बारे में बहुत सोचा है ये हो क्या रहा है ये बीजेपी के लोग कर क्या रहे है ये कॉंस्टिटूशन पर आक्रमन कर रहे है जो हिंदुस्तान के गरीब लोग हैं कमजोर वर्थ के लोग हैं Constitution उनकी रक्षा करता है और BJP Constitution को मिटाने की कोशिश कर रहे हैं वो कह नहीं सकते ऐसे स्टेज पर आकर वो कह नहीं सकते कि हम Constitution को मिटा देंगे मगर वो करते हैं सारी की सारी संस्ताओं को RSS के लोगों के हवाले कर दी है पूरा कंट्रोल नागपूर का है उसमें हिंदुस्तान के 90% लोगों के लिए कोई जगे नहीं है आप देख लीजिए आप लिस्ट निकालिए जिन जिन लोगों को RSS ने हिंदुस्तान की संस्ताओं में डाला है लिस्ट निकालिए चात्यों मैं दे दूँगा आपको उसमें ना आपको एक OBC मिलेगा ना आपको एक दलित मिलेगा ना आपको आदिवासी मिलेगा तो खोकला कर रहें देश को Election Commission में अपने लोग, bureaucracy में अपने लोग, media में अपने लोग, intelligence services में अपने लोग और 90% हिंदुस्तान के लिए कुछ ने इसलिए हमने चुनाव में जाती चंगर्णा की बात की हिंदुस्तान में किसकी कितनी अबादी है, ये हम जानना चाहते है अब इसमें कोई गल्थ बात तो नहीं है जैसे चोट लगती है आपको पैर में चोट लगती है, डॉक्टर कहता है भईया, X-ray कराओ चेक कराओ हम सिर्फ ये कह रहें कि भईया, चेक कराओ इस देश में दलित कितने हैं, आदिवासी कितने हैं, पिछडे कितने हैं गरीब जेनरल कास्ट के कितने लोग हैं, ये पता लगाओ कभी RSS कहती है, करना चाहिए, अंदर से कहते हैं, भईया, ये मत करवा दे न, सच्चाई निकलाएगी सच्चाई क्या है, कि 90% लोगों के पास कुछ है ही नि, 250 सबसे बड़े बिजनेसे देख लीजिए लिस्ट निकाल लिए उनकी मैनेजमेंट के लिस्ट निकाल लीजिए, उनके सीयोज के लिस्ट निकाल लीजिए ओनर्शिप, जिसके आफ में उनके लिस्ट निकाल लीजिए आपको उसमें एक OBC, एक दलित, एक आदिवासी मिल जाये तो मुझे बता देना, मैं उसको अभी भी ढूंड रहा हूँ कॉर्परेट इंडिया में 90% हिंदुस्तान का एक भी व्यक्ति नहीं है गरीब जेनरल काद भी वहाँ आपको नहीं दिखेगा सिलेक्ट लोग है अधानी जी का बिजनस है हजारों बिजनस उससे कनेक्टेट है उस सारे के सारे कोई ना कोई परिवार का अदमी है भाई कुछ करता है, बहन कुछ करती है फैमिली बिजनस है ऐसे ही बिजनसे से 250 में से आप मुझे नाम दे दो दलित का आप नाम दे दो आदिवासी का आप नाम दे दो पिछड़े का नहीं है बिरोक्रिसी में देखो हिंदुस्तान की सरकार को 90 लोग चलाते है सेक्रेटरी कहलाते है तीन दलित है अबादी 15% 90 में से 3 पिछड़ों की अबादी कम से कम 50% 90 में से 3 होने कितने चाहिए 45 अगर आप अबादी से जाओ नए 3 और बज़ेट कितना समालते है आदिवासी जिनकी 8% अबादी है 100 रुपे में से 10 पैसा का बज़ेट समालते है दलित 100 रुपे में से 1 रुपे समालता है OBC 100 रुपे में से 5% समालता है यह इंदुस्तान की सचाहिए इसलिए हमने कहा है कि जाती जनकरना होगी नैशनल लेवल पे होगी और मैंने कहा है मोदी जी के सामने पार्लिमंट हाउस में आप करो ना करो मैं इसको इसी हाउस में पास करवाँगा आपके मूँ के सामने करवाँगा तो यह हर्याना की रियालिटी है और यह क्या करते हैं बाटने का काम करते हैं मीडिया वाले 24 गंटे लगे रहते हैं एक जात को दूसरी जात से लड़ा दो एक धर्म को दूसरे धर्म से लड़ा दो और पूरा का पूरा फाइदा अधानी को पहुचा दो हर्याना एक साथ लड़ेगा सब की सरकार बनेगी खुशी से बनेगी चुनाओं में कॉंग्रेस पार्टी स्वीप करने जा रही है स्वीप करने जा रही है और हम सब की सरकार बनाएंगे किसी एक की सरकार नहीं होगी पूरे हर्याना की सरकार होगी इसमें सब की इज़त होगी सब की रिस्पेक्ट होगी सब की जगे होगी और मेरी जहां भी आपको ज़रुरुत हो कहीं भी पार्लमेंट में आपको कुछ उठवाना हो कुछ कहलाना हो आप मुझे बस ओर्डर दीजिए राहुल जी हरियाना आपसे ये कहलवाना चाहता है मैं कह दूँगा वहाँ पे जा कि दिल का रिष्टा है पुराना रिष्टा है मैं आपसे यहां के पचास जूटनी बोलने वाला मुझे जी का काम है आपने दस साल देख लिए सुन ली उनकी बार आमदनी दुगनी कर दूँगा और फिर काले कानून ले आए छोटे बिजनिसेज को फाइदा पहुचाऊंगा नोट बंदी जी एस्टी ले आए उनका काम आप जानते हो अब सब मिलकर एक साथ हर्यानों को खड़ा होना है क्योंकि देव जैसे जो बच्चे रो रहे हैं उनके आसू पोचने हैं उनको खुश करना है और उनको अपने पिता के पास गले मिलने देना है धन्यवाद अगर आप भी लेना चाहते हैं देश-दुनिया की तमाम जानकारी तो आज ही सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को साथ ही नीचे दिए बेल आइकन को जरूर दबाए ताकि हर अपडेट आप तक पहुँच सके